Hello Friends, Welcome to SK Creation आज हम निव पैटर्न का मास्क बनाना सिखेंगे इसमें हमने लास्टिक का यूज नहीं किया है हमने कपड़े का यूज किया है अगर आपके पास लास्टिक नहीं है तो आप इस तरह का मास्क बना सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमने दो कपड़े लिए हैं कपड़े की चोड़ाई 25 cm है और इसकी लंबाई 16 cm है अब हम इसे बीच से फोल्ड करेंगे फिर हम इसे दोबारा बीच से फोल्ड करेंगे और उपर की साइड हम 3.5 cm लेंगे और नीचे की साइड हम 3 cm लेंगे और कॉर्णर की साइड हम 2 cm लेंगे हमने एक प्लेट लिया है जिसका डाइमेटर 20 cm है अब हमने जो उपर की साइड डॉट किया था 3.5 cm और 2 cm का हम वहाँ पर प्लेट को रख कर एक कर्व से बना लेंगे सेम उस तरह जो हमने नीचे में डॉट किया था हम प्लेट को वहाँ रख कर तुसरा कर्व से बना लेंगे और हमने जितने भी लाइन स्ट्रॉ किया है उससे हम कट कर लेंगे कट करने के बाद अब हम अपने कपड़े को सिधा करेंगे सिधा करने के बाद हम दोनों कपड़ों को अला कर लेंगे फिर हम दोनों कपड़ों को बीच से फोल्ड करेंगे और कट कर लेंगे प्रेंट हम इसमें लास्टिक ने लगाएंगे तो उसके लिए हमने 4.5 cm चौड़ा कपड़ा लिया है और इसकी लंबाई 100 cm है इसे हम लास्टिक के प्लेस पर यूज़ करेंगे सबसे पहले हम अपने दोनों कपड़े की उपर की साइट पे सिलाई लगा लेंगे अब हम अपने पहले कपड़े को सिधा करेंगे और उसके बाद हम अपना दूसरा कपड़ा उसके उपर रखेंगे उल्टा करके उसके बाद हम इसके पर सिलाई लगा देंगे कपड़े को ऐसे तरीके से उपर रखें और उसके पर सिलाई लगा लें पहली साइड सलाई करने के बाद हम कपड़े को उल्टा कर लेंगे उसके बाद हम उसे दुस्रे साइड में सलाई लगा लेंगे हमने कपड़े के दुनों साइड में खुला एरिया छोड़ा है तो हम वहां से कपड़े को सिधा कर लेंगे करने के बाद हम उपर की साइड में हाफ संटिमीटर फोल्ड करके उसके उपर सलाई लगा लेंगे दोनों साइड हम हाफ संटिमीटर फोल्ड करेंगे और उसके पर स्लाई लगा लेंगे के बाद हमने जो कपड़ा 4.5 cm चौड़ा कपड़ा लिया था उसे हम बेच से फोल्ड करके लगा लेंगे और उसके पर स्लाई लगा लेंगे लगाने के बाद जो कपड़ा बच जाएगा उसे हम कट करके निकाल लेंगे ते उसी तरह हम दोस्तियों साइड भी लगा लेंगे दोनों साइड स्लाई लगा लेने के बाद हम अब उपर की साइड से कपड़े पे लगाएंगे तो देखेंगे पर हमने कपड़े को बीच से फोल्ड कर लिया है और हम इसे चारों एरिया में लगाएंगे इसी कपड़े से देखेंगे कपड़े को सेट कर लिया है तो हम इसको धीरे-धीरे सेट करते जाएंगे असलाई लगाते जाएंगे मास पेस लगाने के बाद हम नीचे की साइड में 18 संटीमीटर तक इक्स्टा चलाई लगाएंगे ताकि इससे हमें कान पर पहनने के लिए बनाना होता है तो इसलिए फ्रेंट्स हम 18 संटीमीटर इक्स्टा तक चलाई लगाएंगे स्लाई लगा लेने के बाद अब हम उसे बीच से फोल्ड कर देंगे और देखिए हमारा कान में पहनने वाला बन चुका है उसके बाद जो कपड़ा है उससे हम नीचे की साइड स्लाई लगा लेंगे और जिस तरह स्टेम हमने उपर के साइड 18 संटीमीटर लिया है उतना हम नीचे भी लेंगे और उसी तरह फोल्ड करके स्लाई लगा लेंगे आप मेंगे लेंगे और जो हमारा एक्स्टा कपड़ा बचेगा उसे हम कट करके निकाल लेंगे और लास्ट में हम कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और नीचे में अच्छे से सेट करके उसके पर सिदाई लगा लेंगे अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेर अन सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग बाई बाई फ्रेंड